फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक स्वीट डिज़र्ट की रेसिपी जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं, वो है beetroot halwa. जी हाँ, अगर एक बार आप इसे बनाकर खा लेंगे तो आप तो ज़रूर बोल पड़ेंगे, वाह क्या halwa है, किसी भी हलवे से कम नहीं है। और अगर किसी को खिला देंगे तो वो तो रेसिपी जानने के लिए आपके पीछे ही पड़ जाएंगे। तो इतनी साधारण सी चीज़ है जो कि मार्केट में इतनी आसानी से अवेलेबल है और हमारे सेहत के लिए इतनी फ़ायदेमंद है कि अगर आप इसके गुणों को जान लेंगे तो ज़रूर खाएंगे। अगर मैं इसके गुणों को बताने लगूँ तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। तो चलिए इसकी हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं और इसकी आप तरह-तरह से रेसिपी बनाकर खा सकते हैं, जैसे इसके जूस, इसकी रायता, इसके सैलेड बनाकर खा सकते हैं, आप इसके चीले बना के खा सकते हैं, या फिर आप इसे बहुत सारी ऐसे चीज़ों में पराठा बनाकर खा सकते हैं। और ये हमारे सेहत के लिए तो इतनी फ़ायदेमंद है, आगे मैं बताऊंगी ज़रूर। तो चलिए इसके लिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। दो chukundar को हमने ले लिया है, देखिए थोड़े से बड़े-बड़े chukundar हैं। इसे अच्छी तरह से हम धो लेंगे और इसके छिलके को निकाल लेंगे और इसे हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। जैसे हम गाजर के halwa बनाने के लिए ग्रेट करते हैं उसी तरह से हम इसे दोनों को ग्रेट कर लेंगे। तो देखिए दोनों chukundar को हमने beetroot को ग्रेट कर लिया है। इस तरह से हम प्लेट में रख लेंगे। और फ्रेंड्स, ये हमारे दिल के बीमारी में भी बहुत ही फ़ायदेमंद करते हैं, हमारे पाचन शक्ति को अच्छा रखते हैं, स्किन को अच्छा रखते हैं और याददाश्त को भी बढ़ाते हैं। तो ऐसी चीज़ों को ज़रूर खानी चाहिए। तो चलिए पैन को हम गर्म करने के लिए रखते हैं। इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। अगर आप इस रेसिपी को घी में बनाते हैं तो उसका स्वाद तो कई गुना बढ़ जाएगा, क्योंकि ये कोई भी halwa अगर घी में बनाया जाता है तो उसका टेस्ट तो बहुत ही बढ़ जाता है। तो चलिए घी को मेल्ट होने देते हैं और इसमें हम अपने chukundar को डाल देंगे। और इसे डालने के बाद तब तक हम इसे भूनेंगे जब तक कि इसकी थोड़ी पानी सूख नहीं जाती है, क्योंकि इसे भूनते समय थोड़ा-थोड़ा ये पानी छोड़ने लगता है, तब तक हम इसे भूनते जाएंगे। और ये chukundar हमारी एनर्जी लेवल को भी बहुत ही बढ़ाता है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये halwa कैसा लगा। तो देखिए अब हमारी पानी इसमें लगभग सूख चुकी है और ये घी में भुन भी चुकी है। अब इसमें दूसरी चीज़ हम ऐड करेंगे दूध। तो ये हमने आधा किलो दूध लिया है, फुल क्रीम मिल्क। इसके लिए आप फुल क्रीम मिल्क ही लीजिएगा, क्योंकि उसी में ये halwa बहुत ही अच्छा बनेगा। तो इसे अब हम थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते रहेंगे जब तक कि ये थोड़े आधे ना हो जाए। तो देखिए इस ढंग से आप बीच बीच में चलाते रहिए इसे। तो इसकी कलर देखने से ही कितनी खूबसूरत लग रही है। और फ्रेंड्स, इससे पहले भी beetroot की कुछ रेसिपीज़ मैं डाल चुकी हूँ, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दे दूँगी, आप जाकर उसे ज़रूर देखिएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए अब हमारी इसमें दूध लगभग आधा से अधिक सूख चुकी है। अब हम इसमें मिठास के लिए ऐड करेंगे मिश्री पाउडर। जो धागे वाली मिश्री आती है ना, उसी को मैं ग्राइंड कर ली हूँ, पाउडर बना ली हूँ। दो चम्मच मैं इसमें ऐड करूँगी, अधिक नहीं, क्योंकि beetroot वैसे भी थोड़ी मीठी होती है।
अगर आप मिठास अधिक चाहते हैं तो थोड़ी सी मात्रा बढ़ा सकते हैं मिश्री की। तो इसे चलिए हमने मिक्स कर लिया। अब इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल करेंगे। तो जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो वो डालिए। मैं इसमें थोड़ा सा काजू, बादाम, अखरोट ले रही हूँ। थोड़ी सी किशमिश मैं डाल दूँगी। और चलिए अब इसे मिक्स कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, जल्दी बन भी जाते हैं। और इसे खाने के बाद तो आप एक बार ज़रूर बोलेंगे कि वाह, क्या halwa है, किसी भी हलवे से ये कम नहीं है। जिन्हें गाजर का halwa बहुत ही पसंद होगा तो वो अगर एक बार इसे बनाकर खा लेंगे तो गाजर के हलवे को भूल जाएंगे। तो अब आइए इसमें ऐड करते हैं दो चम्मच मलाई। जो दूध की मलाई होती है ना, हम उसे ही ऐड कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो अगर आपके पास मावा हो तो वो भी डाल सकते हैं दो चम्मच, उससे भी ये बहुत ही अच्छे बनते हैं। लेकिन मैं जनरली इसे दूध की मलाई में ही बनाती हूँ। अब चलिए दूध की मलाई को लगातार चलाते हुए भून लेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो देखिए अब हमारे हलवे में से ऑयल किनारे किनारे सेपरेट होना स्टार्ट हो गए हैं। तो इसका मतलब कि अब हमारा halwa बनकर रेडी हो चुका है। आइए इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको हमारी ये halwa की रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो जल्दी से लाइक कर लीजिए और सबके साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए। बेल आइकन पर प्रेस करना नहीं भूलिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो जो भी मैं अपलोड करूं आपके नोटिफिकेशन पे सबसे पहले पहुंचे। और उसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड, मुझे आप लोगों के कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो इससे भी अच्छी और मज़े।